तो दोस्तों इस प्लॉट के अंदर karele ki kheti की गई है और यहाँ पे जो सीड का सोविंग किया गया था वो 27 दिसंबर को किया गया था। और यहाँ पे बीज का जमाव भी काफ़ी अच्छा हुआ है, यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे इतने कम टेम्परेचर के बावजूद। और करेले का बीज वैसे भी हार्ड होता है तो थोड़ा इसका जो जर्मिनेशन है वो थोड़ा लेट होता है, तो इस वजह से थोड़ा जर्मिनेशन तो थोड़ा लेट हुआ था, लेकिन फिर भी जर्मिनेशन रेट है वो काफ़ी अच्छी मिली है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे काफ़ी अच्छा जो जर्मिनेशन है वो हमें मिला है इसका। और यहाँ पे वैरायटी की अगर दोस्तों बात करें तो यहाँ पे हमने जो सेमिनस की अभिषेक वैरायटी आती है उस वैरायटी को यहाँ पे काम में लिया है। और अभी दोस्तों इसके अंदर हम फर्टिगेशन करने वाले हैं, आज ही पहला फर्टिगेशन करेंगे NPK 19-19 का। और इसके अलावा इसमें कोई भी फर्टिगेशन वगैरह नहीं किया गया है। बेसल डोज ज़रूर डाले गए थे इसमें, DAP और पोटाश वगैरह डाले गए थे सीमित मात्रा में। और गोबर की खाद भी इसमें बेड के अंदर ही डाली गई थी। इसके अंदर बनाते समय, तैयार करते समय बेड के अंदर ही गोबर की खाद, सड़ी हुई गोबर की खाद डाल दी गई थी। और प्लांट की ग्रोथ जो है वो आप देख पा रहे होंगे कितनी शानदार और कितनी अच्छी ग्रोथ इसमें हमें मिली है। और दोस्तों इसमें स्प्रे वगैरह की बात करें तो यहाँ पे अभी तक हमने कोई स्प्रे वगैरह तो नहीं किया इसमें, क्योंकि अभी आप प्लांट को देख पा रहे होंगे कोई भी इसमें हमें रोग अभी इसमें दिखाई नहीं दे रहा है। तो फालतू का इसमें कोई भी इंसेक्टिसाइड और फंगिसाइड का हम स्प्रे नहीं करने वाले हैं इसमें। और अगर प्रिवेंटिव स्प्रे की बात करें तो प्रिवेंटिव में हम इसमें नीम ऑयल का स्प्रे ज़रूर करेंगे 1-2 दिन में, लेकिन इंसेक्टिसाइड का स्प्रे इसमें अभी नहीं होने वाला है कोई भी, क्योंकि प्लांट की ग्रोथ भी अच्छी है यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे। और इसमें कोई रोग भी हमें, कोई भी रोग जो है इसमें आपको नज़र नहीं आएगा, एकदम स्वस्थ प्लांट है करेले का। और इसके का मार्केट रेट है वो काफ़ी अच्छे मिल जाते हैं। अगर आप karele ki kheti अगेती करते हैं तो काफ़ी अच्छे आपको मार्केट प्राइस इसके जो है मिल जाते हैं। और ग्रोथ भी ये थोड़ा जल्दी कर लेता है। यहाँ पे आप ग्रोथ देख पा रहे होंगे, महीने के हिसाब से, टेम्परेचर के हिसाब से काफ़ी इसकी अच्छी ग्रोथ है और अच्छा प्लांट आपको इसमें दिखाई दे रहा होगा। दोस्तों करेले की ये Crop आप लोगों को कैसी लग रही है कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।